आज की जो वीडियो है Commodity trading charges और Commodity trading kya hai, काफ़ी यूनिक होने वाली है, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो में आपको बताऊंगा Commodity trading kya hai और किस तरीके से होती है, किस तरीके से आप यहाँ पे बैठे-बैठे चाहो तो फॉर एग्जांपल आपने गोल्ड में पैसा लगाना है, 100 ग्राम गोल्ड खरीदना है या फिर 1 किलो सोना खरीद करके उसमें ट्रेड करना है, तो किस तरीके से आप कर सकते हो Commodity trading की मदद से। और साथ में अगर Commodity trading करते हो तो Commodity trading के लिए सबसे बेस्ट ब्रोकर है नो डाउट वो Zerodha ही है। तो अगर Zerodha में Commodity trading करते हो तो इसके एग्जैक्ट चार्जेस आपको कितने लगेंगे, कितने टैक्सेस लगेंगे, कितनी ब्रोकरेज लगी, पूरी डिटेल यहाँ पे आपको चीज़ों को आप समझोगे और बहुत कुछ नया सीख करके जाओगे। सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं वो उन लोगों के लिए जिनको Commodity trading का आइडिया नहीं है। तो बहुत ही मैं इसको सिंपल लैंग्वेज में रखने वाला हूँ कि किस तरीके से आप इसमें आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। Commodity trading में क्या होता है कि जैसे कि यहाँ पे, अ, Commodity के प्रोडक्ट्स, जैसे कि यहाँ पे, अ, कॉटन हो गया, जैसे कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स में आप ट्रेड कर सकते हो, कॉटन, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, क्रूड ऑयल हो गया, जिंक हो गया। तो इस टाइप के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं जो कि हम, अ, यूजुअली मार्केट में देखते हैं, जैसे कुछ मेटल्स के हो गए, कुछ, अ, लाइक फूड वाले हो गए, अ, कुछ एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स हो गए, तो जितनी भी ये Commodities है इनके अंदर ट्रेडिंग होती है। और इनके अंदर भी आपके पास ऑप्शंस होता है, या तो आप इनके फ्यूचर्स में काम कर सकते हो प्लस, या फिर आप इनके ऑप्शंस में काम कर सकते हो, जैसे कि इक्विटी के ऑप्शंस एंड फ्यूचर्स में आप काम करते हो। लेकिन काफ़ी चीज़ें इन्होंने इनमें डिफरेंस रहता है। और यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो आपको जो बेटर यहाँ पे देखने को मिलती है वो ये है कि आपको बहुत ही ज़्यादा हाई लेवरेज मिलता है। हाई लेवरेज का मतलब क्या है, मान करके चलिए अगर मैं गोल्ड की बात करता हूँ तो अगर एक के जी गोल्ड की बात करें तो आज की डेट में तकरीबन तकरीबन ये मान करके चलिए कि 67 लैक्स के आसपास हो सकता है अप्रॉक्सीमेटली। लेकिन अगर आप Commodity में ट्रेड करते हो तो मात्र आप मान करके चलो कि छः पॉइंट फाइव लैक्स अप्रॉक्सीमेट 6.1 भी हो सकता है, यानी कि सिर्फ इतना ही पैसा दे करके आप 1 किलो सोना खरीद सकते हो यहाँ पे मार्केट में। अब होगा क्या कि 1 किलो सोना के ऊपर आपको जो भी लॉस है भाई वो भी 1 केजी गोल्ड के ऊपर होने वाला है और जो प्रॉफिट है वो भी 1 केजी के ऊपर होने वाला है। तो इसमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि प्रॉफिट भी बड़े होते हैं, लॉसेस भी बड़े होते हैं। तो ज़्यादातर लोग Commodity trading को हेजिंग के पर्पज़ से भी यूज़ करते हैं। हेजिंग में क्या होता है सिंपल की, जैसे कि अगर आप चेक करोगे, अ, पुराना डेटा भी, तो जो निफ्टी 50 है, जो निफ्टी के इंडेक्सेस है, जो इसके ऑप्शंस या फ्यूचर्स आप देखोगे तो जो अगर ये ऊपर जाता है तो गोल्ड है इसके रिवर्स में चलता है, नॉट एज ऑलवेज, बट यहाँ पे कंपैरेटिवली आपको ये देखने को मिलेगा कि गोल्ड अगर निफ्टी ऊपर जाए तो गोल्ड थोड़ा सा साइडवेज या नीचे आएगा, और अगर गोल्ड ऊपर जा रहा है तो नीचे निफ्टी आपको नीचे की तरफ देखने को मिलता है। तो ये हेज करने के लिए भी यूज़ होता है। तो सिंपल इज दैट। और रही बात इनके लॉट साइजेस का, तो जैसे गोल्ड है, अगर गोल्ड की बात करूँ, अगर ज़रूरत है आप गोल्ड एम सी एक्स सर्च करते हो तो गोल्ड का यहाँ पे जो आपको Commodity का जो आपके सामने फ्यूचर आता है तो ये आता है 1 के जी के लॉट का। यहाँ पे क्या होता है, जो क्वांटिटी है वो के जी में होता है, जिंक जैसे वो मैट्रिक टन्स में होता है, यानी कि इनके अलग अलग लॉट्स बने होते हैं जिसका आपको प्रॉपर डिटेल यहाँ पे मिल भी जाती है Zerodha के अंदर। उसके बाद में अगर मान लीजिए गोल्ड की बात कर रहे हैं, अगर एक के जी भाई महंगा है, अगर इससे कम में लगाना है तो गोल्ड एम आता है, गोल्ड एम सर्च करोगे तो ये क्या है, जो गोल्ड मिनी है इसमें आपको हंड्रेड ग्राम्स में भी इन्वेस्ट करने का आपको मौका मिल जाता है। तो इस तरीके से ये कॉन्ट्रैक्ट्स काम करते हैं। यहाँ पे रिपीटेड अगेन कॉटन हो गया, कपास हो गई, इसके अलावा सोना, चांदी, क्रूड ऑयल, जिंक, इन सभी चीज़ों में आप कर सकते हो। काफ़ी सारी इसकी भी लंबी लिस्ट है जो कि ट्रेडिंग के लिए अवेलेबल रहता है। ये चीज़ें तो हम कर लेंगे, काफ़ी चीज़ें आपको बेसिक यहाँ पे क्लियर होगी Commodity की। अब बात आती है कि भाई Commodity अगर ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें चार्जेस क्या लगते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग की बात कर लेते हैं। तो Zerodha से बेटर मुझे नहीं लगता कोई है आज की डेट में। एंजल वन को भी आप कंसिडर कर सकते हो, नो डाउट, या फिर जो भी बेस्ट रहेगा आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लेना, मैं पूरा रिसर्च करके वहाँ पर डाल दूंगा कि कौन सा आपके लिए बेस्ट और सस्ता पड़ने वाला है। ओके, तो यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग देखिए Zerodha में क्या है, अगर Commodity trading करनी है तो टू हंड्रेड प्लस हंड्रेड यानी कि आपको तीन सौ रुपये देना सिर्फ एक बार वन टाइम है। उसके बाद में A M C first year कुछ भी नहीं, सेकंड ईयर से जो है अप्रॉक्सीमेट तीन सौ रुपये आपको ईयरली पे करना पड़ेगा, सिर्फ इतना ही खर्चा है। इसके बाद में आ जाती है बात ब्रोकरेज की। ब्रोकरेज क्या होती है, अगर आप Commodity trading की जो सर्विस आपको दे रही है Zerodha, इसके लिए वो अपनी सर्विस यानी ब्रोकरेज जो चार्ज करेगा वो बहुत ही सिंपल और बहुत ही कम है। अगर तो Commodity के आप फ्यूचर्स में काम करते हो, फ्यूचर्स में काम कर रहे हो तो सिर्फ Zerodha आपसे कितनी ब्रोकरेज लेगा, ये जो zero point zero three percent और rupees twenty whichever is lower, यानी कि कम से कम अगर छोटा अमाउंट है तो भाई zero point zero three percent या सिंपल ये मान के चलो कि बीस रुपये से ज़्यादा आपका नहीं लगने वाला है, यानी कि बीस रुपये से ज़्यादा आप नहीं दोगे जितना भी बड़ी अमाउंट क्यों ना बन जाए। सेम है ऑप्शंस में भी अगर करते हो भाई तो उसमें तो फिक्स्ड है कि बीस रुपये पर ऑर्डर आपका लगना ही है, बाय प्लस सेल दोनों के ऊपर लगने वाला है, बाय के ऊपर भी लगेगा सेल के ऊपर भी लगेगा। तो ये तो ब्रोकरेज होगा भाई जिस जो कि Zerodha ने आपसे लेनी है। लेकिन जब आप एट द एंड देखोगे तो आपके जो चार्जेस वो बहुत ज़्यादा बन करके आते हैं Commodity trading में, और फिर लोग कमेंट करते हैं कि भाई why Zerodha charges this much amount. तो उसका रीज़न क्या है भाई, इनके जब तक आप स्टैट्यूटरी एंड रेगुलेटरी चार्जेस नहीं पढ़ोगे तब तक आपको समझ नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो वैल्यूएशन बन जाती है, स्टॉक की जो वैल्यू बन जाती है, सॉरी स्टॉक बोल रहा हूँ यहाँ पे, जो हमारी एंट्री उसकी वैल्यू बन जाती है वो काफ़ी बड़ी बनती है। तो अब जैसे कि अब एस टी टी चार्ज की अगर मैं बात कर लेता हूँ तो यहाँ पे देखिए क्या है कि एस टी टी चार्ज अगर नॉन एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट है तो यहाँ पे आपको एस टी टी चार्ज आपको जो पे करना पड़ेगा वो कितना है, zero point zero one percent, यानी होल वैल्यू इन लैक्स में है तो भाई zero point zero one percent भी एक अच्छी अमाउंट बन जाती है। और अगर ऑप्शंस में काम कर रहे हो Commodity के, अगर Commodity के आप ऑप्शंस में काम कर रहे हो तो जो आपका यहाँ पे एस टी डी चार्ज लगता है वो लगता है zero point zero five percent, सिर्फ सेल साइड पे लगेगा, दोनों में सेल साइड के ऊपर लगने वाला है। इसके बाद में यहाँ पे चार्जेस लगते हैं आपके ट्रांजैक्शन चार्जेस। तो ट्रांजैक्शन चार्जेस में क्या आ जाता है, ट्रांजैक्शन चार्जेस में अगर तो आप फ्यूचर्स में कर रहे हो ट्रेड तो यहाँ पे देखिए दो ग्रुप्स बने हुए हैं, group A and group B. जैसे कि ग्रुप बी में आता है कैस्टर सीड है, कपास है, पेपर है, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इनमें जो अलग अलग है, जैसे कपास पे थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा लगता है, zero point zero zero two five percent लग जाता है।
Zero point zero zero two six. और कास्टर सीड है तो वहाँ पे बहुत ही मिनिमल है, zero point zero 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 five percent है। इसके जैसा अगर पेपर की बात करो तो बहुत ही कम है, उसको हम निगलेक्ट निग्लिजिबल है, ओके। और अगर आप एक्सचेंज ट्रांजैक्शन की बात करते हो तो अगर ऑप्शंस पे, तो भाई ऑप्शंस अगर कर रहे हो तो फिक्स्ड है zero point zero five percent लगना ही लगना है ऑप्शंस में। इसके बाद में एक अब जो बड़ी अमाउंट आपके सामने बन करके आती है वो जीएसटी बनती है। जीएसटी कैसे कैलकुलेट होती है? अठारह परसेंट बनती है, लेकिन जो आपकी ब्रोकरेज बन गई, सभी के चार्जेस बन गए, ट्रांजैक्शन चार्जेस बन गए, सभी का जोड़ निकालने के बाद उसका एटीन परसेंट निकलता है। ऑल द चार्जेस जो भी आ गए, जो भी ब्रोकरेज वगैरह, उसका एटीन परसेंट वो अलग से जीएसटी बन जाएगी। ये चाहे फ्यूचर्स में कर लो चाहे ऑप्शंस में कर लो, सेम है एटीन परसेंट। अब सेबी के चार्जेस की बात करते हैं, अगर तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड प्रोडक्ट है फिर तो भाई एक रुपया चार्ज करता है एक करोड़ के पीछे, और नॉन एग्रीकल्चर प्रोडक्ट है तो दस रुपये चार्ज करता है करोड़ के पीछे। सेम है दस रुपये करोड़ के पीछे अगर आप ऑप्शंस में काम करते हो तो। और उसके बाद में अगर स्टैंप चार्जेस की बात करते हैं, स्टैंप चार्जेस यहाँ पे आपको कितने पे करने पड़ते हैं, zero point double T zero two percent और rupees two hundred per crore on buy side. Same है ऑप्शंस में, अगर ऑप्शंस में काम करते हो तो स्टैम्प ड्यूटी है वो थोड़ा सा आपको बढ़ जाता है, वो zero point zero zero three percent और रुपीज़ थ्री हंड्रेड है पर सी आर। तो ये है, यही वो चार्जेस हैं कुल मिलाकर के। इसके अलावा कोई भी चार्ज आपको पे नहीं करना है, क्योंकि हर किसी की कॉस्ट ऊपर नीचे होती है, क्योंकि हर जब भी आप Commodity में ट्रेड करते हो उसकी क्वांटिटी, उसके लॉट साइज़ के ऊपर, उसमें कितना क्वांटिटी में क्या आप ले रहे हो फ्यूचर का, ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं। दैट्स वाई क्योंकि ब्रोकरेज हमें कम दिखती है तो हम बाकी की चीज़ जो मिस कर देते हैं, एस टी टी चार्ज जो अभी हमने देखा, इन सबको मिलाकर के ही फाइनल चार्जेस निकल करके आता है। तो Commodity ट्रेड करना बहुत मतलब ये है कि ध्यान से आपको करना होगा, बहुत रिस्की है वैसे ट्रेडिंग, यही पूरी रिस्की है, तो अच्छे से कीजिए। और अगर आप अच्छा ब्रोकर ढूंढ रहे हैं उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसी ब्रोकर के साथ आप अपना स्टार्ट कीजिए, आपको जो एक्सपीरियंस है बहुत अच्छा मिलेगा। वीडियो को देखने के बाद कोई डाउट क्वेश्चन कमेंट में पूछ सकते हो। अगर आप ऑलरेडी किसी ब्रोकर का Zerodha का यूज़ करें तो प्लीज़ अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।